नमस्कार SPN 9 News आप देख रहे हैं विहार में सियासी हल चल लगता तीज है और इस बीच तेजस्वी यादव का बड़ा बयान सामने आया है तेजस्वी यादव नि कहा है कि निदीश कुमार के लिए तक्ता पलट इस बार आसान नहीं होने वाला है सुत्रों से बताया जा रहा है कि तेजस्वी ये बयान अपनी पार्टी आरजडी के विधायक हूँ और नेताओं के साथ बैठक में दिये है अस बीच आरजडी सुप्रीम वो लालो परसाद यादव ने भी कहा है कि उनके पास बहुमत का आंकड़ा है ये सारी खबरे सुत्रों से सामने आ रही है बिहार में राजनीतिक उतल पुतल के बीच आरजडी खेमा पूरे तौर पर सक्रिय हो चुका है और सुत्रों से बताया जा रहा है कि गडवंधन तूटनी की सुरत में आरजडी की ओर से तेजसी यादव के नेतरत में आज दिन में एक बजे सरकार बनाने का दावा किया जा सकता है पताया जा रहा है कि आरजडी कॉंग्रेस वामदल के एक सो चौदे विधायकों के साथ जीतन राम मांजी के चार विधायकों को भी अपने पाले की करने की कवायद में जुटी हुई है बताया ये भी जा रहा है कि जीतन राम मांजी के बीटी संतोश सुमन को डिप्टे सीम पद का उफर दिया गया है दूसरी ओर AIMIM के एक और नर्दलिय विधायक के दम पर पहुमत के आंक रे 122 सीटे कम यानी 120 सीटे पर RGD पहुँच जाएगा वहीं जीडियों के भी कुछ विधायकों के तूटने का दावा RGD की ओर से लगतार ही किया जा रहा है बता दें कि RGD की आज महतपूर्ण बैठक होने जा रही है RGD विधायक दल की बैठक डिप्टे सीम तेजस्वी के आवास पांच देश रत्न मार्क में होगी पताया ये भी जा रहा है कि यहां तेजस्वी यादव सभी विधायकों के साथ रणमीती बनाएंगे और विहार के बदलती सियासत के लीच तेजस्वी की महतपूर्ण बैठक ये मानी जा रही है खबर है कि आज दिन में दो बजे आरजेरी विधायक दल की बैठक में तेजस्वी यादव अपने दंप पर सरकार बनाने का दावा कर सकती है तो वही नितीश कुमार के जेडियू के गटबंदन तोड़ने की हालत में आरजेरी विहार में सबसे बड़ा दल होने के नाते राजभवन जाकर सरकार बनाने का दावा कर सकती है अगर उनको राजभवन में जाने की अनुमती नहीं मिली तो तेजस्वी यादव राजभवन के बाहर अपने विधायकों के साथ धरने पर भी बैठ सकती है इताल के लिए वीडियो में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN 9 News